के जो सबसे धनी व्यक्ति थे यूस्टाश दे सेंट पियरे, उन्होंने पहले वॉलंटियर किया, फिर पांच और लोगों ने वॉलंटियर किया, जिसमें दो भाई भी थे, कि साहब हम अपनी कुर्बानी देंगे ताकि ये टाउन बच सके। तो रोदा ने जो मूर्ति बनाई है वो ये मूर्ति उस समय की है जब ये लोग अपनी कुर्बानी देने के लिए बाहर आ रहे थे। हेलो, Auguste Rodin की अट्ठारह की ये मूर्ति Bourgeois de Calais, the Burghers of Calais, दुनिया की बहुत मशहूर मूर्तियों में से एक है। आज हम इसके बारे में बात करेंगे। ये मूर्ति उस समय बनाई, उस समय के दृश्य को चित्रित करती है जब इंग्लैंड की सेना ने कैले के टाउन को काफ़ी सालों से घेर रखा था और अंदर लोग भूखे मर रहे थे। फिर ये पेशकश हुई कि आपके जो छः सबसे बड़े लोग हैं वो अपने गले में फांसी का फंदा डाल कर आ जाएं और बाकी नागरिकों को छोड़ दिया जाएगा। इस शर्त पर जब जान बचाने की बात आई तो वहाँ के जो सबसे धनी व्यक्ति थे यूस्टाश दे सेंट पियरे, उन्होंने पहले वॉलंटियर किया, फिर पांच और लोगों ने वॉलंटियर किया, जिसमें दो भाई भी थे, कि साहब हम अपनी कुर्बानी देंगे ताकि ये टाउन बच सके। तो रोदा ने जो मूर्ति बनाई है वो ये मूर्ति उस समय की है जब ये लोग अपनी कुर्बानी देने के लिए बाहर आ रहे थे। बहुत ही मार्मिक क्षण था और इस मूर्ति की बहुत सारी विशेषताएं जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे। थोड़ी बात करते हैं कैले शहर के बारे में। फ्रांस का ये शहर जो कि हंड्रेड ईयर्स वॉर्स जो कि चौदह सौ तिरपन में शायद ख़त्म हुई थी, 116 साल चलने के बाद पांच पीढ़ियों के राजवंश उसमें लड़े थे। तो उस वॉर के दौरान 1346 के आसपास कैले टाउन पर ये घेरा डाला गया था और उसमें किंग एडवर्ड ऑफ इंग्लैंड की सेना ने ये पेशकश की थी और कैले के लोगों ने उसे माना था। कैले के लोगों के भी जान फंसी हुई थी क्योंकि फ्रांस के राजा ने उल्टी तरह से कह रखा था छोड़ना नहीं है, पर भूखे मर रहे थे तो क्या करते। तो उस मोमेंट को कैप्चर करने के लिए रोदा साहब को इनवाइट किया गया। कैले शहर के नागरिक 1845 से कोशिश कर रहे थे कि कोई मूर्ति इस बारे में बन जाए, पर कभी फ्रांस जर्मन वॉर हो जाती तो कभी जिस मूर्तिकार को रखा जाता तो उसकी मृत्यु हो जाती, तो ये मूर्ति नहीं बन पा रही थी। तो इसको लेते हुए रोदा साहब ने अट्ठारह सौ चौरासी में अप्लाई किया और उनको स्वीकार किया गया और उन्होंने कई परिवर्तन किए और अट्ठारह सौ पचानवे इस मूर्ति को बना के रख दिया। काफ़ी विवादास्पद रही उस समय क्योंकि अपने समय के बहुत सारे नियमों को तोड़ा था। Auguste Rodin एक मैवरिक और बहुत ही जिसे कहा जाता है आइकोनोक्लास्ट, मूर्ति भंजक टाइप के मूर्तिकार रहे हैं और उन्हें श्रेय जाता है कि मूर्ति कला को वो प्राचीन क्लासिसिज्म से निकाल कर आधुनिकता के माहौल में लेकर आए। चित्रकारी और संगीत में ये काम बहुत आराम से हो रहा था और काफ़ी तेज़ी से हो रहा था, पर 19वीं शताब्दी के अंत तक, ये मूर्ति अठारह सौ पचानवे की है, अंत तक भी मूर्तिकला क्लासिक युग में ही चल रही थी, जिसकी मुख्य विशेषताएं थी भव्यता, स्थिरता और बहुत बड़े-बड़े मुद्दों पर मूर्तियां बनाना और बिल्कुल स्थिर, बिल्कुल भव्य, एक हायरार्की, एक प्रोमिनेंस उसमें नज़र आती थी। ऐसी मूर्तियों के चलते एक क्लासिसिज्म का युग अभी भी चला आ रहा था। इस मूर्ति में भी उनसे अपेक्षाएं यही थीं, पर उन्होंने सारी अपेक्षाओं को किनारे करके अपने हिसाब से मूर्ति बनाई। कई जगहों पर उनकी चली, कई जगह उनकी नहीं चली। जहाँ उनकी नहीं चली उसमें सबसे बड़ी बात थी, वो चाहते थे कि इसको टाउन स्क्वायर में रखा जाए ताकि लोग बाग आते जाते टकराएं इन मूर्तियों से और इनकी भावनाओं के साथ एक सार हों और अब उनके साथ उनके उनके दर्द को, उनके इमोशंस को समझें। पर जहाँ उनकी बात चली वहाँ ये कि एक मूर्ति की जगह छः मूर्तियों के लिए उनको अनुमति मिली, क्योंकि छः लोग थे जिन्होंने अपनी कुर्बानी पेश की थी। और दूसरा ये कि उसमें से किसी एक को भी उन्होंने प्राथमिकता नहीं दी। लीडर सैंत पियरे थे, पर सभी लोगों को लगभग बराबर ही स्थान दिया हुआ है उसमें। तो इस मूर्ति में कई ऐसी बहुत सारी विशेषताएं हैं जो मूर्ति कला को क्लासिक युग से आधुनिक युग में लाती हैं, उनको हमें समझने की ज़रूरत है। जैसे कि मैं एक चीज़ के बारे में आपको बताना चाहूँगा, वो जैसे कि मूर्ति कला का क्लासिक दौर, भाई आप देखिए मूर्ति कला पत्थर से हो बनती है या कांसे से बनती है, तो वो उसमें एक तरलता का अभाव होता है, जो कि पेंटिंग में, चित्रकला में या संगीत में बहुत आराम से लोग बाग एक्सपेरिमेंटेशन करते जाते हैं। तो स्थिरता जो है वो ज़्यादा रहती है और उसमें युग, जो मूर्तिकला के युग हैं, वो चित्रकला या संगीत की तुलना में धीमे धीमे बदलते हैं। तो इस संदर्भ में भी इस मूर्ति को थोड़ा देखना चाहिए। क्लासिक युग की, जैसा कि मैंने पहले बताया, क्लासिक युग की मुख्य बातें हुआ करती थी भव्यता, स्थिरता और पूर्णता। और ये जो मूर्ति है वो संशय, अस्थिरता और अपूर्णता का उत्सव है। इसमें कई तरीके से ये तीनों चीज़ें, संशय, अपूर्णता और अस्थिरता, बहुत क्लियरली नज़र आती है। और ये इस ये तीनों चीज़ें इसको, इस मूर्ति को क्लासिक ट्रेडिशन से ब्रेक करती हैं। आ, सबसे पहली चीज़ जहाँ पे ये तीनों क्वालिटीज़ नज़र आती हैं वो है क्षण का चुनाव। किस क्षण को चुना है? चाहते तो वो उस क्षण को चुन सकते थे जब उन तीनों, उन छह लोगों का वध किया जा रहा था। वैसे वध हुआ नहीं था, इंग्लैंड की रानी ने इंटरवीन किया और छहों की जान बच गई थी। तो या तो वध का सीन होता या जिस समय समर्पण कर रहे हैं वो सीन होता, बीच का कोई सीन चुना गया जिसमें, जिसकी वजह से एक अपूर्णता सी नज़र आती है और कोई, और एक अस्थिरता रहती है, मूवमेंट है, क्योंकि अभी निकले हैं, पहुंच रहे हैं, पहुंचे नहीं हैं। क्लासिक युग होता तो पहुंचने वाली मूर्ति बनती, पहुंच रहे हैं वाली मूर्ति नहीं बनती। तो ये एक अपूर्ण अनिश्चित क्षण है, जैसे कि रोदा ने पकड़ा था और ये इस चीज़ को क्लासिक युग से अलग करता है। दूसरी चीज़ जैसे मैंने बताया कि छयों को बराबर वो दिया गया है, कोई एक फोकस पॉइंट नहीं है इस मूर्ति का। आप एक हर तरफ से देख सकते हैं इसको, ऐसा नहीं है कि कोई एक व्यक्ति है जो कि मेन है और उसके चारों तरफ लोगों को बस रखा गया है। क्लासिक युग के चित्रों में, क्लासिक युग की मूर्तियों में, क्लासिक युग के सभी प्रकार के आर्ट आर्ट में आप ये चीज़ पाएंगे कि किसी एक की प्रधानता है कि साहब जीसस क्राइस्ट साहब खड़े हुए हैं या कोई राजा खड़ा हुआ है या कोई आ, संत है, वो प्रमुख है और उसके चारों तरफ बाकी लोग जो हैं उसका फिलर्स के तौर पे काम करते हैं। इस मूर्ति के साथ ऐसा नहीं है। और दूसरी चीज़, उन्होंने इसमें किसी तरह की भव्यता को नहीं लाया है। जैसे कि महीनों के भूखे रहने के बाद जिस व्यक्ति व्यक्ति जैसा लगेगा वैसा दिखाया गया है। उसमें जो छह धनिक हैं कोई बहुत भव्य नहीं दिखाए गए हैं, बहुत बढ़िया बढ़िया पैंट कमीज़ों में और राजसी पोशाकों में नहीं नज़र आ रहे हैं, फटे चीथड़े पहन के निकले हैं बाहर जैसे कि थे। हड कहीं पर भी मांस हड्डियाँ ही हड्डियाँ नज़र आ रही हैं सबकी, और सबका अपना एक वो है। और जो सबसे बड़ी चीज़ जो इसको अलग करती है वो कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ इमोशंस। इसमें बड़े जटिल इमोशंस हैं। आप वो मोमेंट बीत चुका है जब सबने खड़े होकर पूरे टाउन के सामने कहा होता हम जा रहे हैं मरने के लिए, तो उसकी उदात्तता तो ख़त्म हो चुकी है। अब ये छयों लोग अपने अपने कॉन्शियंस के साथ बिल्कुल अकेले हैं। इस अकेलेपन में उनके जो विचार उमड़ रहे हैं उनको पकड़ने की कोशिश Rodin ने की है अपनी मूर्ति में, और वो बहुत मार्मिक तरीके से निकल के आती है। इसको देखिएगा आप और पाएंगे कि ये बहुत साधारण नहीं है, स्थिर नहीं है। ये बहुत ही उस मोमेंट को पकड़ने का एक बहुत ही मूविंग तरीका है और जो कि रोदा ने बहुत अच्छे से किया है। इसमें हर व्यक्ति अकेला है, हर व्यक्ति अपने आप से जूझ रहा है, निश्चित नाश है सामने, उसे मालूम है कि मुझे मार दिया जाएगा, उसे मालूम है क्या कहते हैं कि भाई क्या मेरे में दम है कि मैं उस मोमेंट से निपट पाऊँगा। तो इन सब चीज़ों में ये चीज़ें चली जा रही हैं। रोदा की कला उन्नीसवीं और बीसवीं शताब्दी के बीच का एक पुल है। उनके बाद के शिल्पों में तो ये अपूर्णता बहुत एक्सट्रीम तक चली जाती है, बिना सर के धड़, सिर्फ हाथ, और उससे वो ये जो प्रक्रिया बुर्जुआ दे कैले में शुरू हुई थी, इस मूर्ति में शुरू हुई थी, वो बहुत आगे तक जाती है। इसको जब हम लोग समझेंगे तो पाएंगे कि मूर्ति कला में Rodin का नाम, रोदा का नाम बहुत इम्पॉर्टेंट है और वो अनिश्चित तौर पर एक प्रूवन मास्टर हैं। किसी भी तरीके से उसमें अपनी अनिश्चितता को उन्होंने एक बहुत बड़ी वैल्यू बना दिया है और ये अनिश्चितता ही उन्हें क्लासिक से आधुनिक बनाती है और आधुनिक युग के वो डेफिनेटली पक्का प्रवर्तक थे। बहुत बहुत धन्यवाद।